दोस्तों स्टार प्लस का शोओ अनुपमा तो आप सब देखी रहे होंगे जिसकी कहानी को इंट्रेस्टिंग बनाने और उसमें नया नया रोमैंटिक ट्रैक लाने का पूरा श्रे जाता है अभिनेता गौरफ खन्ना को जो की शोओ में रुपाली गांगुली के साथ अपनी क केमेस्ट्री से हर किसी का दिल जीत रहे हैं जिसकी वज़े से हर कोई गौरफ खन्ना को एक से बढ़कर एक ओफर्स आ रहे हैं जिसका नतीजा इनका एक म्यूजिक वीडियो है जिसमें उनका साथ देंगी टीवी इंडस्री की खूबसूरत और टैलेंटेड क्रितिका जी हां खबरों के मताबिक इन दोनों की जोड़ी जल्द ही न्यू एल्बम सॉंग तुमसे महबत है में नजर आने वाली है इसलिए आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इस सॉंग की कहानी क्या होगी इस सॉंग को गाने वाले कलाकार कौन होंगे और इस पर वर्तमान में जिस तरह ये अनुच का पाडिया के रोल में नजर आ रहे हैं वो हर किसी के दिल पर एक अलग ही चाप छोड़ चुका है और इसलिए हर कोई इस अभिनेता को कास्ट करने की तमन्ना रख रहा है जहां वर्तमान में इन्हें एक म्यूजिक वीडियो का भी उफर आया है जिसमें इनके साथ अभिनेतरी कृतिका सेंगर को अप्रोच किया गया है जी हाँ जैसे कि सभी जानते हैं कि कृतिका सेंगर भी रोमैंटिक शो कसम तेरे प्यार की में शरद मलोत्रा के साथ लव केमेस्ट्री के चलते काफी जादा पॉपलर हुई थी आपको बॉलिवुड में एक से बढ़कर एक आइकोनिक सॉंग्स देकर दर्शकों से वावाही बटोरी है वही इनका ये म्यूजिक वीडियो भी इनके लिए काफी जादा स्पेशल है क्योंकि इन्होंने इस पर कई सालों तक मेहनत की है और यही वज़य है कि ये इसके लिए काफ का सेंगर को कास्ट किया जा रहा है बता दें कि ये दोनों पहली बार लव पार्टनर्स की भूमे का निभाते नजर आएंगे जिसके चलते दर्शक इन दोनों को एक साथ देखने के लिए काफी जादा एकसाइटेड है बबरों की माने तो सॉंग की कहानी पर काम शुरू ह हो चुका है जो कि बेहद रोमैंटिक और प्यार से भरपूर होगी जिसमें इन दोनों कलाकारों की लव के मिस्ट्री हमें बेहद बखूबी देखने को मिलेगी वहीं इनकी एडिटिंग और विज्वल्स पर भी काफी जादा ध्यान दिया जा रहा है जिसके चलते ये कर्स पूरी कोशिश कर रहे हैं कि ये सौंग नवंबर के महीने तक दर्शकों को देखने को मिल जाए जोस्तों आप कृतिका और गौरव खन्ना की जोड़ी को तुमसे महबत है सौंग में देखने के लिए कितने एकसाइट है हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट कर के जरूर बताएं साथ ही इंटर्टेन्मेंट इंडस्ट्री से जुड़ी ऐसी ही तमाम मज़िदार खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें